आवाज़ आ रही है ना बच्चों? ओके गुड तो क्लियर हुआ नाइट्रोजन का। अब हम एमोनिया की बात करेंगे। वैसे ये टेक्स्ट बुक में नहीं दिया, लेकिन फिर भी बता देता हूँ। अभी तक हमने जो कोवेलेंट बॉन्ड दिया, वो सॉरी कोवेलेंट बॉन्ड बनाया, वो single single element single atoms के बाद बात की। नाइट्रोजन नाइट्रोजन के साथ, ऑक्सीजन ऑक्सीजन के साथ, यानी कि जब मोलेक्यूलर बनते हैं, क्लोरीन क्लोरीन के साथ, हाइड्रोजन हाइड्रोजन के साथ, ये सारे बॉन्ड बने हमें अभी तक जो बने वो। अब जो हम बॉन्ड बनाने वाले बच्चों, वो सारे क्या हो गए? दूसरों के साथ, जैसे कि नाइट्रोजन है। अब देखो, नाइट्रोजन था ना तो किसी ने उसको तीन इलेक्ट्रॉन दिए और ना तो दूसरा नाइट्रोजन भी नहीं मिला। अब क्या करेगा? अब क्या होगा? अब नाइट्रोजन है नाइट्रोजन है, उसके बाहर की ऑर्बिट में एक, दो, तीन, चार और पाँच इलेक्ट्रॉन है। बच्चों ध्यान देना, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ध्यान देना बच्चों, समझा रहा हूं मैं कॉन्सेप्ट को अच्छे से। नाइट्रोजन है, उसको पता है कि नाइट्रोजन है, सात होते, configuration two five, outer orbit में पाँच इलेक्ट्रॉन है। अब उसको चाहिए कितने? दस, तीन इलेक्ट्रॉन। अब तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए, गेन करने पड़ेंगे, क्योंकि पाँच इलेक्ट्रॉन लूज करना तो टफ है। तो गेन करने में उसको दो चीज, या तो कोई एक एलिमेंट ऐसा मिले, कोई एक बंदा ऐसा मिले जो बोल दे जा तीनों तीन इलेक्ट्रॉन में तुझे दिया, लेकिन प्रॉब्लम ये कैसा मिला ही नहीं उसको। अब नाइट्रोजन क्या करेगा, दूसरे नाइट्रोजन के पास जाएगा कि भैया हम दो एक साथ ऐसे जुड़वा लोग हैं, मुझे भी प्रॉब्लम है, तीन इलेक्ट्रॉन नहीं है मेरे पास, तुझे भी प्रॉब्लम है, तीन इलेक्ट्रॉन नहीं है, मैं इन दोनों एक साथ पार्टनरशिप कर लेते। तो दूसरा जुड़वा बोल रहा है मुझे तो ऐसे नहीं इच्छा है बिजनेस करने की। अब नाइट्रोजन को कुछ है, अब प्रॉब्लम ये है कि नाइट्रोजन को देने वाला मिला, कौन सा मिला, ऐसे दूसरे एकदम चिला चालू आदमी मिल गया। अब नाइट्रोजन एक बुद्धि लगाई, जो चिला चालू आदमी मिला हाइड्रोजन, उसकी कैपेसिटी खाली एक ही इलेक्ट्रॉन की थी, क्योंकि उसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन था। तो उसने ये लगाया, हाइड्रोजन की कैपेसिटी तो है नहीं क्योंकि उसके पास है ही नहीं था तीन इलेक्ट्रॉन, अब चाहिए तो मुझे तीन ही, तो क्या मैं ऐसा नहीं कर सकता एक हाइड्रोजन के साथ ऐसे दूसरे तीन हाइड्रोजन के साथ पार्टनरशिप कर लूँ? Yes yes my dear friends, ऐसा ही हुआ। इस नाइट्रोजन ने इसे दूसरे तीन हाइड्रोजन के साथ पार्टनरशिप कर ली और ये बना उसका कॉन्फ़िगरेशन, ये बना उसकी पार्टनरशिप। समझ में आ रहा है? राइज your hand. और ऐसे एमोनिया बना एन एच थ्री। जब भी कोई भी कॉन्फ़िगरेशन होता है ऐसा कुछ बनता है। ये सारे बॉन्ड जो हम बना रहे हैं वो कोवेलेंट बॉन्ड है बच्चों, पार्टनरशिप वाले बॉन्ड, लूज और गेन करने वाले नहीं। यहाँ हिस्सा भागीदारी सभी की है, चाहे वो हाइड्रोजन की एक टका भी क्यों ना हो, है दस टका क्यों ना हो, है। और वहाँ तो क्या था कि दे ही देना था या तो ले ही लेना था, यहाँ लेना भी नहीं है देना भी नहीं है, पार्टनरशिप करनी है।
कोई डाउट बच्चों? सिमिलरली वाटर के मोलिकुलर भी ऐसे बनाते हैं, ये खुद से ट्राई करना कैसे बना ओके मीथेन की बात करते जो टेक्स्ट बुक में इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। भाई मीथेन कैसे बनाता है? यानी कि जो मीथेन का कॉन्फ़िगरेशन कैसे होता है? मीथेन यानी कि सी एच फोर मीथेन यानी कि सी एच फोर जब कार्बन के साथ ऐसा होता है जैसा नाइट्रोजन के साथ हुआ कि नहीं कोई उसको चार इलेक्ट्रॉन देने वाला है, ना लूज कर सकता है, ना गेन कर सकता है, ना दूसरे कार्बन के साथ पार्टनरशिप कर सकता है तो ऐसे दूसरे चार हाइड्रोजन के साथ वो क्या करेगा, एक एक इलेक्ट्रॉन की पार्टनरशिप कर लेता है। क्या कर लेता है, एक एक इलेक्ट्रॉन की पार्टनरशिप, जिससे होगा चार खुद के और चार पार्टनरशिप के, इसके हिसाब से उसको क्या मिल गया, पूरा आठों इलेक्ट्रॉन मिल गए। लेकिन वो आठों इलेक्ट्रॉन के ऊपर भागीदारी ऐसे सभी की है। बोलो बच्चों, पता चला इसमें भी? जब भी कार्बन यानी कि जो कार्बन ऐसे सिंगल सिंगल बॉन्ड बना के, चार हाइड्रोजन के साथ सिंगल सिंगल बॉन्ड बना के जो मोलिकुलर स्ट्रक्चर तैयार करता है उसको मीथेन बोलते हैं, सी एच फोर मीथेन। बोलो मीथेन में कोई डाउट किसी को? ओके, नाउ आयोनिक कंपाउंड वैसे ही एक्स्ट्रा चीज है, फिर भी इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको एटलीस्ट पता चले कि भाई आयोनिक कंपाउंड जो होता है सॉलिड होता है, ये कोवेलेंट कंपाउंड कुछ भी हो सकता है, ये हार्ड एंड ब्रिटल होता है, ये सॉफ्ट होता है, melting point boiling point ionic compound के हाई होते हैं, उसके लो होते हैं। देखो मैंने लो क्यों है, लो इसलिए क्योंकि आपको देखा हमने आगे की स्लाइड में, एक स्लाइड में जब आपने एक चीज देखी ये स्लाइड में कि ये जो बॉन्ड बन रहा है ना वो दोनों पार्टनरशिप, पार्टनरशिप जनरली क्या होते हैं, टिकती नहीं है ज्यादातर टिकती, क्योंकि ये इस साइड से खींचेगा, ये इस साइड से खींचेगा, कहीं ना कहीं कोई भी दूसरा या तीसरा, सॉरी दो तो है, तीसरा कोई आएगा उसको, उसको क्या करेगा, स्पार्क लगाएगा, जलाएगा, थोड़ा सा इधर उधर बातें करेगा तो उत्तर डायरेक्टली पार्टनरशिप टूट जाएगी। तो यहाँ भी ऐसा ही होता है कि जो कोवेलेंट कंपाउंड होता है, कोवेलेंट कंपाउंड उसमें पार्टनरशिप होती है, इसलिए वो ज्यादा टिकती नहीं है, थोड़ा सा भी मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट से वो टूट जाती है। बैड कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी, इसके गुड कंडक्टर होते हैं, वो पोलर के अंदर यानी कि वाटर के अंदर सॉल्यूबल होता है, ये सारी चीज के अंदर इनसॉल्यूबल होता है। ओके, रिएक्शन ज्यादा करता है, रिएक्शन स्लो करता है, नॉन रिजिड है, नॉन डायरेक्शनल होता है, कोवेलेंट बॉन्ड रिजिड होता है, डायरेक्शनल होता है। बस एक्स्ट्रा चीजें जस्ट रीड कर लेना, स्लाइड शेयर मैं कर दूंगा, स्लाइड भेज दूंगा आपको, एटलीस्ट पता चले इसलिए। पीडीएफ फाइल भेज दूंगा, ये जो पीपीटी है ना उसकी टेंशन मत लो, लेकिन दूसरे के पास आपको शेयर नहीं करनी है बच्चों, ओके। दूसरी किसी के स्कूल के बच्चों के साथ शेयर नहीं, आपको स्पेशली खाली आपको लर्न करने के लिए मैं भेजूंगा। इसका मीनिंग ये नहीं कि आप किसी के साथ, क्योंकि इतनी मेहनत लगी होती है, कोई कॉपी पेस्ट कर लेता है बाद में। नाउ अब नया टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं, allotropes of carbon. Allotropes of carbon यानी कि क्या? तो एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन यानी कि कार्बन के ऐसे, ये भी एक्स्ट्रा टॉपिक है, टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, नीड टू नो ऐसा कुछ करके, राइट। लेकिन वो इसलिए मैं समझा रहा हूँ क्योंकि काम की चीज है। एलोट्रोप्स यानी कि ऐसे दो कंपाउंड जो बने तो एक ही मटेरियल से होते हैं, लेकिन उसका जो स्ट्रक्चर होता है, फॉर्मूला होता है, वो अलग होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एलोट्रोप। जैसे कि डायमंड है तो वो भी कार्बन का बना होता है, ग्रेफाइट है तो भी कार्बन का बना होता है। तो देखो बच्चों, डायमंड ग्रेफाइट की वैल्यू क्या है पेंसिल बनाने में एक दो रुपये वाली, और सॉरी ग्रेफाइट की वैल्यू क्या है जो कार्बन से ही बना है, उसकी वैल्यू क्या है, कुछ भी नहीं। और डायमंड जो कार्बन से ही बना होता है, ये जो सारे आप ये बॉल देख रहे हो सारे कार्बन ही है, लेकिन डायमंड की वैल्यू कितनी ज्यादा है देखो। तो एलोट्रोप्स यानी कि क्या होगा, जो चीज सेम मटेरियल से बनी हो लेकिन उसका स्ट्रक्चर डिफरेंट हो, क्या चेंज हो, स्ट्रक्चर क्या हो, डिफरेंट हो, उसको हम बोलते हैं एलोट्रोप्स। उसको हम क्या बोलते हैं, एलोट्रोप्स। अब ये लास्ट वाला जो है वो मैंने बताया था ना आपको, टेंथ स्टैंडर्ड में ये टॉपिक था, full bucky ball, sorry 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 nano technology, उसके अंदर ये कॉन्सेप्ट आता था जिसको हम बक मिनिस्टर फुलरिन बोलते। क्या बोलते बच्चों, बक मिनिस्टर फुलरिन। ये नाम इसलिए इतना अटा-पटा है, तो तीन साइंटिस्ट को मिला के ये चीज बनाई थी। Okay, Harold W Kroto, Richard F Smalley और रॉबर्ट एफ कर्ल, तीन साइंटिस्ट थे। अभी भी मुझे इसलिए याद है क्योंकि ये मेरा फेवरेट टॉपिक हुआ करता था चैप्टर्स। रॉबर्ट एफ कर्ल अभी भी कितने साल हो गए तो भी, Robert F Curl, Harold W Kroto, Richard E Smalley, तीन साइंटिस्ट के मिला के इस बक मिनिस्टर फुलरिन या जिसको हम बकी बॉल बोलते हैं, ओके, कार्बन का साठ इलेक्ट्रॉन, सिक्सटी इलेक्ट्रॉन कार्बन की मिला के एक ऐसा मटेरियल बनाया जो बहुत काम की चीज है नैनो टेक्नोलॉजी में। ये बहुत ऐसी छोटी चीज होती है जो आपको अभी दिख नहीं सकती, इस सारी चीज से बहुत स्ट्रॉन्ग एंड सारी अच्छी चीज मिल बना सकते हैं हम, ओके। लेकिन ये सिलेबस आपके अंदर नहीं है, इसलिए जस्ट खाली इंफॉर्मेटिव नॉलेज के लिए मैंने आपको ये चीज वापस बताई है, ओके। डायमंड और ग्रेफाइट आप एक बार पीडीएफ फाइल में शेयर करूंगा, ये रीड कर लेना। मैं अभी जो क्रॉस किया हुआ सिलेबस में नहीं है, क्रॉस किया हुआ है, लेकिन वो आपको इंफॉर्मेशन के लिए दोनों स्लाइड मैंने बताई है, ओके। चलो अब आगे बात करते हैं। Do you know the numbers of carbon compound whose formulas are known to chemist? Number of carbon compound यानी कि समझ लो कि मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि एक पॉलीथीन है या एक रबर है, उस रबर के अंदर कितने कार्बन होते हैं आपको पता है? बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, करोड़ों नहीं मिलियंस, लाखों करोड़ों कार्बन एक दूसरे के साथ मिलके मटेरियल बनता होता। तो ये जो कार्बन है सर, आपने बताया आगे कि खाली point two percent, zero point zero two percentage होता है, फिर भी इतना पावरफुल, इतना यूजफुल क्यों है हमारी रूटीन लाइफ के अंदर, हमारी डेली रूटीन लाइफ के अंदर इतना पावरफुल क्यों है, यूजफुल क्यों है, ऐसा तो क्या है उसके अंदर? तो अलग-अलग उसकी प्रॉपर्टी है। उसमें दो प्रॉपर्टी हम बात करते हैं, कैटेनेशंस एंड टेट्रावैलेंसी। ऑलरेडी हमने चीज बता दूंगा, लेकिन जस्ट खाली सुन लो ये चीज क्या है, कैटेनेशन प्रॉपर्टी।
कैटेनेशन यानी कि क्या? जो कार्बन्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ अटैच हो जाते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि ये कार्बन दूसरों के पास, ये दूसरा तीसरे के पास, ऐसे एक दूसरे के साथ अटैच होके एक लंबी सी चेन बनाते या रिंग बनाते हैं। जिस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? कैटेनेशन प्रॉपर्टी बोलते हैं। कौन सी प्रॉपर्टी बोलते हैं? Catenation. Self linking of atoms of elements. Self link, ये जो एटम्स होते हैं ऑटोमेटिकली एक दूसरे के साथ लिंक हो जाते हैं, इसको हम कैटेनेशन प्रॉपर्टी बोलते हैं। बच्चों क्लियर है कैटेनेशन प्रॉपर्टी यानी कि? Raise your hand. ओके, मैं ये दोनों प्रॉपर्टी के बारे में डिटेल में हम नेक्स्ट लेक्चर में देखिए, जस्ट खाली समझा रहा हूँ। Okay, These compounds may have long chain of carbon, branches chain, branch chain of carbon और even carbon atoms arranged in a row. ये सारी चीजें काम करते हैं, नेक्स्ट सेशन में हम देखते हैं, क्योंकि इंटरेस्टिंग चीजें फटाफट समझाने में शायद आपको भी मजा नहीं आएगा और मुझे भी नहीं मजा आएगा। इंटरेस्टिंग और अच्छी चीज है तो नेक्स्ट सेशन में हम आराम से शांति से ये सारे बाकी के कॉन्सेप्ट देखेंगे। बोलो बच्चों, आज के सेशन में जो भी मैंने समझा इसमें कोई डाउट किसी को? यदि कोई हो तो मैं स्लाइड शेयर करा रहा हूँ, ये समझ लो सारी चीज। मेन तो चीज ये कार्बन के जो compound, hydrogen molecular, chlorine, nitrogen कैसे बनते हैं ना, ये चीज मैंने जो समझाई वो मेन चीज, ये एक्स्ट्रा चीज थी। इंपॉर्टेंट चीज हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, टेट्रावैलेंसी के बारे में, कैटेनेशन के बारे में। श्योर ना बच्चों? चलो तो लेक्चर्स को हम यहाँ एंड कर रहे हैं। होमवर्क में ये स्लाइड्स मैं भेजूँगा, लर्न कर देना इसमें से। ओके बाय बच्चों, लर्न कर देना और लिखना भी है वन टाइम्स, सारे कॉन्सेप्ट को वन नहीं टू टाइम्स, टू टाइम लिख के लर्न कर देना है सभी को, ईच एंड एवरी स्टूडेंट्स को टू टाइम जो भी मैं स्लाइड भेजूं, ओके, वो लर्न करके लिख देनी है। ओके मनन, तेरा जो डाउट है वो नेक्स्ट सेशन में हम सोल्व करेंगे, उसके बारे में ये जो कैटेनेशन और टेट्रावैलेंसी है ना, वो हम वही टॉपिक नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करने वाले हैं बच्चों, हो ना। चलो तो यहाँ हम लेक्चर्स एंड करें, क्योंकि मुझे वो टॉपिक तेरा डाउट सॉल्व कराने में ये टॉपिक समझाना पड़ेगा पहली चीज तो, इसलिए। ओके, ये जो लिखा है ना carbon carbon compound are very strong, तूने जो क्वेश्चन पूछा वही क्वेश्चन है, राइट। चलो तो लेक्चर्स को यहाँ हम एंड कर रहे हैं बच्चों। Okay bye.